प्राण घातक हमला प्रकरण में अपर सेशन न्यायाधीश संख्या टू पलबिंदु सिंह ने जसविंदर सिंह को धारा 307 में पाँच साल के कठोर कारावास और बीस हजार रुपए के जुर्माने की सजा सुनाई है। जुर्माना अदा नहीं करने पर तीन महीने का अतिरिक्त कारावास। धारा 326 में तीन साल का कठोर कारावास और दस हजार रुपये जुर्माना। जुर्माना अदा नहीं करने पर डेढ़ महीने का अतिरिक्त कारावास भुगतना होगा। विशिष्ट लोक अभियोजक दिनेश कुमार नागपाल ने बताया कि पक्की हिंदूमल कोट के निवासी नग्गा सिंह सरदूल सिंह ने पुलिस थाना हिंदूमल कोट में 1 नवंबर 2014 को रिपोर्ट दर्ज करवाई। परिवादी ने अपनी रिपोर्ट में बताया कि भाई परमजीत सिंह अपनी आटा चक्की की दुकान पर काम कर रहा था। आरोपी जसविंदर सिंह अपनी माता मीतोबाई के साथ मोटरसाइकिल पर हाथ में लाठी और कुल्हाड़ी लेकर आए। आरोपियों ने आते ही गाली गलौज निकालनी शुरू कर दी। परिवादी का भाई परमजीत सिंह ने दुकान से बाहर आकर आरोपियों से पूछा कि गालियां क्यों निकाल रहे हो। आरोपी जसविंदर सिंह और मीतोबाई ने मारपीट शुरू कर दी। आरोपी जसविंदर सिंह ने परमजीत के सिर पर कुल्हाड़ी की चोट मारी। शोर मचाने पर बग्गा सिंह और सुखदेव सिंह ने बीच बचाव करके छुड़ाया। चोट लगने से बेहोश परमजीत सिंह को हिंदूमल के अस्पताल में ले गए, जिसे श्रीगंगानगर रेफर कर दिया गया। पुलिस ने जांच के बाद आरोपी जसविंदर सिंह को 17 नवंबर 2014 को और मीतोबाई को 6 फरवरी 2015 को गिरफ्तार किया। आरोपियों के खिलाफ न्यायालय में चालान पेश किया गया। मामला विचारण के दौरान मीतोबाई की मृत्यु हो गई। न्यायालय में सुनवाई के बाद जसविंदर सिंह को कारावास और जुर्माने की सजा से दंडित किया गया।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।